दोस्तों आप सभी को दशहरा की बहुत बहुत बधाइयाँ, शुभकामनाएं और आप सभी खूब पकवान खाओ और मौज मस्ती करो। अगर आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हो तो आज की वीडियो आप सभी को देखना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, व्हाट्सएप में सिर्फ आप मैसेज को भेजने और पढ़ने तक ही सीमित रखे होंगे, लेकिन आज मैं आप सभी को व्हाट्सएप के अंदर की एक ऐसी खुफिया Feature के बारे में बताने वाला हूं, जिस Feature के बारे में जानकर आप सभी के पैरों तले से ज़मीन हिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसी ही व्हाट्सएप की एक सीक्रेट Feature है जिसके बारे में आप सभी ने सुना होगा लेकिन डिटेल में नहीं जाना होगा। तो बिना किसी देरी की आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन कर दीजिएगा, तभी तो आगे ऐसी वीडियो आप सभी को मिलती रहेगी। सो नमस्कार दोस्तों, मैं Rajaram Prasad और आप देख रहे हैं sikhe All in Hindi. आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेटिंग में आ जाइए। आने के बाद यहाँ पे अकाउंट में आइए तो यहाँ पे आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, रिक्वेस्ट अकाउंट इंफॉर्मेशन। दोस्तों ये एक Feature ऐसा है जिसे हम सभी ने आज तक हल्के में ले रखा है और इस Feature का जो खुफिया राज है आज मैं आप सभी के सामने पर्दाफाश करने वाला हूं। तो आप इस वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि आपको यहां पे बहुत कुछ जानकारी मिलने वाला है जो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे हम इस पे क्लिक करेंगे। दोस्तों हम सभी व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं, इतना यूजफुल ये एप्लीकेशन है कि सबसे ज़्यादा यूज होने वाला ऐप अभी व्हाट्सएप ही है। अगर आप रिक्वेस्ट रिपोर्ट पे करोगे तो ये जो आपका रिक्वेस्ट जनरेट करेगा वो तीन दिन के अंदर में यहाँ पे आपको जनरेट करके दे देगा। आज आप सभी ने 28 तारीख को रिक्वेस्ट डाल दिया है, अब ये अगले तीन दिन के अंदर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दे देगा। तो जब आप इसे डाउनलोड कर लेंगे तो आप सभी को व्हाट्सएप के बारे में और अपने बारे में इतना जानने को मिलेगा जो आप सभी सोच नहीं सकते हो। जी हाँ दोस्तों, व्हाट्सएप आप सभी का, हम सभी का इतना सारा डाटा कलेक्ट करके रखता है जो आप सभी को इस वाले ऑप्शन के अंदर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना व्हाट्सएप का अकाउंट इंफॉर्मेशन निकलवा के रख लिया है। अब मैं इसे ओपन करता हूँ आप सभी के सामने। ये देखिए यहाँ पे मेरा ओपन हो गया और आप सभी को कुछ ऐसा ही इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने कब इसे जनरेट किया है, कब मेरा ये रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट लिया है।
आपका करेंट आईपी एड्रेस क्या है ये व्हाट्सएप को पता है। आप सभी का कौन सा फ़ोन है ये व्हाट्सएप को पता है। मेरा एंड्रॉयड है, कौन सा मैन्युफैक्चर है, मोटोरोला है, कौन सा मॉडल है ये भी पता है। और यहाँ पे आप सभी का जो उस समय डीपी लगा था वो कौन सा डीपी लगा था ये भी पता है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आप सभी के फ़ोन में कितने कॉन्टैक्ट सेव हैं ये भी व्हाट्सएप को पता है। जी हाँ दोस्तों, आप भ्रम में मत रहिएगा कि व्हाट्सएप आपके कॉन्टैक्ट को वॉच नहीं करता है। देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन के अंदर कितने सारे कॉन्टैक्ट हैं और कितने नंबरों से मैंने व्हाट्सएप पे चैटिंग किए हैं, बातें किए हैं, सब डिटेल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। देख सकते हैं जितने मेरे फ़ोन के अंदर कॉन्टैक्ट्स हैं सबको इसने रीड करके मुझे बता दिया कि इतने सारे कॉन्टैक्ट आपके फ़ोन के अंदर है और इतने सारे लोगों से आपने बातें किए हैं। देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो आप गौर फरमाइएगा, डाटा शेयरिंग का जो ऑप्शन है वो हम सभी ने यस करके रखा है और मुझे पता तक भी नहीं है कि हमारा डाटा शेयर भी हो रहा है। दोस्तों आप सभी कंफ्यूज रहते हो ना कि व्हाट्सअप हम सभी को कैसे फ्री में दे रहा है, गूगल हम सभी को कैसे इस्तेमाल करने दे रहा है वो भी बिल्कुल फ्री में। तो वो होता है डाटा शेयरिंग से पैसे अर्निंग। जितना भी पैसे व्हाट्सअप गूगल बनाते हैं वो हमारे डाटा को शेयर करके बनाते हैं। तो हम सभी ने अपना डाटा शेयरिंग ऑन करके रखा है, यस करके रखा है। यहाँ पे और भी काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि मैंने किन किन को ब्लॉक करके रखा है वो भी यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आप भी चेक करना चाहते हैं अपने व्हाट्सएप का अकाउंट इन्फॉर्मेशन तो जाइए, मैंने आप सभी को बता दिया है कि कैसे इसे चेक करना है और आप भी देख लीजिए कि आपका क्या-क्या डिटेल व्हाट्सएप के पास अभी अवेलेबल है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही जानकारी था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।